साथियों भारत के लोगतंत्र में समाही शक्ति ही देश के विकास को नई उर्जा दे रही है देश वास्यों को नया विस्वास दे रही है दुनिया के अनेग देशों में जहां लोगतंत्रिक प्रक्याओं को लेकर अगर स्थिती बन रही हैं वहीं भारत में लोगतंत्र नित्य नूतन हो रहा है हाल के बर्चों में हमने देखा है कि कई लोगतंत्रिक देशों में अब वाटर टर्न आउट लगातार गट रहा है इसके विप्रीत भारत में हम हर चुनाव के साथ वाटर टर्न आउट को बढ़ाते हुए देख रहे हैं बढ़ता हुआ देख रहे हैं इसमें भी महिलाओं और युवाओं की भागिदारी निरंतर बढ़ती जा रही है साथियों इस विश्वास की इस आस्था की वजह हैं भारत में लोकतंत्र हमेशा से ही गवन्नंस के साथ ही मदभेदों और विरोधा बासों को सुलजाने का महत्वपुन माध्यम भी रहा है अलग अलग विचार अलग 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 द्रश्टिकों यह साब बाते एक वाइब्रन डेमोक्राशी को ससक्त करते हैं डिफ्रेंसिस के लिए हमेशा जगह हो लेकिन डिसकन्नेक कभी ना हो इसी लक्ष को लेकर हमारा लोकतंत्र आगे बढ़ा है गुरु नानक देवजी ने और बड़ी सटिक बात नहीं है गुरु नानक देवजी ने भी कहा है जब लग दुनिया रहिए नानक जब लग दुनिया रहिए नानक किछू सुनिये किछू कहिए यानि जब तक संसार रहे तब तक संवाद चलते रहना चाहिए कुछ कहना और कुछ सुनना यही तो संवाद का प्राण है यही लोकतंत्र की आत्वा है पॉलिशिस में अंतर हो सकता है पॉलिटिक्स में भिन्नता हो सकती है लेकिन हम पब्लिक के सेवा के लिए है इस अंतीम लक्ष में कोई मद्वेद नहीं होना चाहिए बाद संवाद संसत के भीतर हो या संसत के बाहर राष्ट सेवा का संकल्प राष्टहित के प्रती समर्पा लगातार जलकना चाहिए और इसलिए आज जब नए संसज भवन का निर्मान शुरू हो रहा है तो हमें याद रखना है कि वो लोक्तंत्र जो संसज भवन के अस्तित्व का आधार है उसके प्रती आशावात को जगाय रखना हम सभी का दाईत्व है हम यह हमेशा याद रखना है कि संसज पहुँचा हर प्रतिनिदी जवाब दे है यह जवाब दे ही जनता के प्रती भी है और संविधान के प्रती भी है हमारा हर फैसला राष्ट प्रधम नेशन फैस इसकी भावना से ही होना चाहिए हमारे हर फैसले में राष्ट हिद सर्वो पर ही रहना चाहिए राष्ट्रिय संकल्पों की सिद्धी के लिए हम एक स्वर में एक आवाज में खड़े हो ये बहुत जरूरी है